सच्रिय काल जीदा खालस टीवी देखन वाले देश दुनियां दे साड़े सारे दर्शकान दा बहुत-बहुत स्वागत है पंजाब दियां वडियां खबरां देश खास बुलेटन दे नाल मेहर शरन कौर आज मई में निदा आखरी दिन कत्ती मई है दिन शुकरवारा नांग शही सम्मत 555 दे मताविक आज 18 जेट हो गया खबरां देश खास बुलेटन दे वेचर सब तो पहला इतिहास दी जानकारी पांज पे आले पांज पीर छटम पीर बैठा गुर पारी आज मीरी पीर दे मालक छेवे पाथ्षा शिरी गुरु हर गोबिन साहिब जीदा गुर्गत्ती देहाडा है जिस वक्त गुरु साहिब नो गुर्याई मिली आप जीदी उमर 11 साल दे सी गुर्याई तो बाद छेवे पाथ्षा ने सिख प्रभु सता दे उबार वेच शिरियकाल तक साहिब दी उसारी करवाई ते टाड़ी प्रमप्रावी अरंब कीते सिखानों दस्वांद दे नाल नाल वदिया को उड़े ते शस्तर गुरु करांच पेंट करन दे होकम नाम में जारी कीते सिखी दे पर चार ते पर सार दे लेई गुरु साहिब वक्ख वक्ख थामा ते गए आप जी ने सिखे ते हास दिया पहलिया चार जंगा लड़िया ते चारे जितिया छे में पाध्षा जी ओ दालपन जन सूर में सन जिना ने श्री अकाल तक साहिब ते बैके अनाथा गरीबां तरम दी राखी ते जल्म नो वंगारन वालया ले दो तलवारा मीरी ते पीरी नामदिया तारं कीतिया जो पगती ते शक्ती दिया परतीक सन यहनकी सिखांदे विच पगती दे नाल नाल शक्ती दा संकल्पवी उजागर की ता। गुरु साहिब ने शिरी अकाल तक्त साहिब दी इमारत सिद्धा दिल्ली तख्त नूँ वंगार दियां उसे दिशा दे विच उसारी सी खालस टीवी वलों गुरु साहिब दे गुर्ता गदी दे हाडी दियां लख लख वदाईयां खुण मौसम दी ताजा जानकारी मौसम बे पाग दी पो एकवानी दे मुताबिक आज तो पन्जाब ती हर्याणा दी लोकान वड़ी राहत मिल सकती हैं कती मई आज तो लेके 2 जुन तक तुफान ते तेज बिजली गर्जन दिनार्णार मी दी पो एकवानी हैं ते आज तो लेके तिन दिना तक येलो अलर्ट जारी किता गया है। दिना जारी किता गया ह। दिल्ली विच्चो एसे दर्म्यान हीट वेव दनाल पहली जान जान डा मामला वी सामने आया दस्या जार है कि जड़े व्यक्ति दी जान गई या उसनों 170 डिगरी बुखार हो गया सी जुसरी द्याम तापमान नालों 10 डिगरी वाद सी तो बिना पक्खे जां कुलर वाले कम देच्वी रह रहा सी गर्मी करके पंजाब दे बरनाडा दे पी आटीसी मुलाजम दीवी ड्यूटी तरान जान चले गई ओ मक्यान की कारदा सी पटेलाज खराब होई पी आटीसी बास्ती मुरम्मत करके वापस पारत दे समयोदी हालत विगडी सी हास्पताल ले जान दे स चार खंड तो भी आञ्या ने बहार दे विच लू लगण कारण अठ जने दी जान चले गई यह राजस्तान दे विच पांज चार खंड विच चार ते दिल्ली दे विच एक जान गई है मिगालया तो मौसम नू लेके बड़ी खबर है जिते विपाग ने अगले पंच दिरां दोरान पारी मी पैन हने रिवगन अते असमान नी विजली डिकन दा रेड अलर्ट जारी किता है दखन पच्मी मौनसून काल में गालया से ने उत्तर पूरब दे काफी सूब्यां दे विच पहुंच किया है जिस्तो बाद ए हाला आत मौसम दे देखन नू मिल रहे ने चक्रवाती तुफान रेमल दे प्रबाव करके दखन पच्मी मौनसून ने मौसम विपाग दे अनुमान तो एक दिन पहला ही कल केरला दे ताट ते होर उत्तर पूर भी हिस्स्यां दे विच दस तक दे ती ति मौसम विज्यानियाने के है के चक्रवाते परवानों बंगाल दी खाड़ी ने खिच लिया जो उत्तर पूर विच समय तो पहला मौनसून दे दस तक दा एक कारण हो सकता है चक्रवाती तुफान रेमल एतवार नों बंगाल दे बंगला देश दे ताट नाल टकराया सी डखण बच्मी मौनसून 15 जून नों गुजरात पहुंच सकदा है उधर राजस्थान तो खबर है जिते हाईकोट ने कल सुबा सरकार नों लू करके जानना गौन वाली लोकां दिवारसानों मुआवजा देन दे हुकम देते ने हाईकोट ने वातवान संबा आलते पौन पानी तब्दीली दे संबांध विच्च सिव मोटो यानिके आपू नोटस लेंदे या राजस्थान दे मुखस कत्तर नू निर्देश देता के राजस्थान पानी तब्दीली प्रोजेक्ट तहत त्यार गरम रुत दी कारज ते टोक में कदम चुकनली वाख वाख पर पागांध यां कमेटियां दगठन करें लोकानों एसमेस एफम रेडियो टेलिविजन मुबाइल एप ते मीडिया ते अकबारा रही पे आनक गरमी बारे चौकस भी किता जावे हुण पार दे चौन डंगल दी गल करांगे देश देश सात में ते आखरी गेड दिया वोटां दिली पर चार कल बंद हो गया है पंजाब दे विच आखरी दिन तू आता अरपा आशना दिनार पर चार दे समापती हुई पंजाब चंडिगर समेत सात सुब्यान दिया सतवंजा सीटां ते काल स्वेरे सात वजे वोटिंग शुरूर हो जावेगी चौन पर चार पा में मुक्चुकिया पर उमीदवार होन करोकरी जाके डोर टू डोर जाके पर चार जरूर कर सकते ने वड़ी रैली जा वड़ा एकाठ नहीं किता जा सकता आकरी गेड तैत पंजाब दियां सारियां 13 हिमाचल दियां 4 यूपी दियां 13 बहार दियां 8 ओडी सा दियां 6 चार खांड दियां ते चंडिगर दी एक लोगसबा सीट दे वोट पैणी है परदान मंतरी नरेंदर मुदी जितो वारांसी तो खड किते 4 जून नों जाके सां आऊगा जिड़त जित गयां थोड़ा सोखा सां जूते हारनवाले नों कुछ कदेंता अखार होगा पर फिर होडी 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 ओमें बंदा बांड जांद है काल जडियां स्तवंजा सीटां दे वोटिंग होनी है उस्ते को लो 904 उमीदवार करोड़ पती ने जिनाद विचो एक नाम भी भी हर सिम्रत कौर बादल दावी है ते एक होर है रानी दिगाल ए है कि इनास्तवंजा दे सतवंजा सीटां दे उत्ते जिनने भी 904 उमीदवार खड़े ने उना चो सब तो वद अमीर भी भी हर सिम्रत कौर बादल है कल शाम 6 शे वजे चोनपर चार बंद होन तो फोरन बाद बारलयानू सुबे चो बाहर जान दे होकम देदते गए उन कोई वी बारला व्यक्ती वोटां तक सुबे विच एंटर नी कार सकदा पंजादे मोक्चोन अधकारी सिब्बन सीने डिप्टी कमिशनरां ते सीनियर पोलिस आफसरा नू नदेश जारी किते ने के वोटां तो पहला दे एड़ताली कांटे अंदरान हलके तो बारली लोकां दी आवाजाई ते तिखी नजर रखी जावे इस दिनाली मोक्चोन अधकारी ने पोलिंग स्टाफ दी सूल अतली पोलिंग स्टेशना ते डिस्ट्रिबूशन ते रिसीविंग सेंटरा ते खान पीन ते रहाईश ते उचित परबंद करन दे नदेश ते ने आज सारीया पोलिंग टीमा आप पो अपने स्टेशना ते पहुत जान किया चोन कमिशन ने बठिंडा आते लुद्याना नू समवेधन शील ऐलानया है इना दोवे सीटा नू चोन कमिशन ने पैसे दे खर्च पकों समवेधन शील ऐलानया है चोन कमिशन वालो हर संस्ती हलके वीचे खर्च पकों समवेधन शील होन करकी दो दो खर्च पर तैनात कीते गयने चोन कमिशने पूरी पंजाव च ब्याडी विदा अनसबा हलकेशन आखद कीते ने जिते पिछलिया विदा अनसबा चोना ते लोगसबा चोना दरान सब्तो वद पैसा आदर्स चोन साप ते दरान फड़े आगया सी बठिंडा दे लंबी बठिंडा दे हा ती तलवंडी साबो मौड दे मानसां दे विच पारी नक दी फड़ी गेसी एस वार चोन कमिशन दी अना हलकेशन ते पैन नी आख रहेगी उन्जवी बठिंडा ते लुदे आणा होट सीटा दे विचोहार लुदे आणा लोगसबा सीट दे विदा अनसबा हलके लुदे आणा पूरवी लुदे आणा दखनी पच्मी गिल दाखा ते जगराओन नुखर्ची पक्खों सम्वेदन शील एलान ने आगया है इस वक्त पंजाब दे विच ड्राई डे वी चाल रहे ने कल शाम 6 वजे चोन पर 4 मुकण तो बाद ही पंजाब दे विच शराब दी विक्री ते पूरी तरह ते पबंदी लादती गे सी जड़ी के कल 1 जून नुख शाम तक जारी रहेगी जदो तक वोटा मुकमल नहीं हो जान दियां उस तो बाद जदो 4 जून नुख नतीजे और गे तावी सारा दिन ड्राई डे ही एलान्या गया है ते वोटा वाले दिन वोटा पॉंड दे ले एक जून नुख ज़टर छुटी वी रहेगी केंदरी पंजाबी लेखक सभा ने कहा के पंजाब समेथ पूरे द जेश ते विच जे दो सताह थे और देली सियासी पार्टियां हर हरबा वरत रहियां ने ता किसे वी सियासी तेर कोड आम बंदे दी बुनियादनाल जुडे सेथ सिख्याते रुजगार दे मुद्दे ही नहीं हान। आखरी दिन सारियां पार्टियां दे वड़े लीडराने पंजाब दे विच्छी देरे लाए होई सान। ने फिस्दी पोल होंदी है ते चार तरीक नो नतीजे सान। सब नो पता लाग जानगे। कल पर चार दे आखरी दिन वड़े लीडराने की आखरी दाखेडे ओ सुन दे हान। ते शुरुआत करांगे परदान मंत्री नरेंदर मोदी तो। खीरली रैली कीती अते जम के आमाद भी पार्टी समेत इंडिया गाठ चोड़ते निशानने साधे कालेदाल दा नाम तक नहीं लिहा परदान मंत्री नरेंदर मोदी दा जड़ा पूरा पाशन सी ओहो तरमते केंद्रित रहा। नरेंदर मोदी ने दावा कीता बादा कीता के तीजी वरी सरकार बंटो बाद आदमपूर एरपोर्ट दा नाम गुरु रविदास जीदे नाम ते रख्या जावे गाते मोदी ने लोका नू एवी अपील कीती के मेरे जान तो बाद हुन अरदास्तां करे ओ मंदरां चे जा तीसरी बार मोदी सरकार बनाना पक्का कर लिया है मेरी इच्छा है कि आदमपूर एरपोर्ट का नाम भी गुरु रविदाजी के नाम पर रखा जाए और नशामुक्त के इतने भाषन किये पूरे पंजाब को बदनाम करने वाली उड़ता पंजाब फिल्में बनाई थी चारों तरब बदनाम ही की थी लेकिन इनोंने आते ही नशे को ही अपनी कमाई का साधन बना दिया है दिल्ली के शराब गोटाले को पूरी दुनिया जान चुकी है यहां खनन माफिया भी पंजाब बीजेपी दे परदान सुनील जाखण ने आमादमी पार्टी नूं वड़े रूप दे वेच के रिया प्रिष्टाचार दे गाल कीती कॉंगर्स ते बीटे समय दे सियासी हमले कीते जदो दोहजार बाई दे विच परदान मंतरी नरेंदर मोदीदी फ्रोजपुर्च रैली रध हो गई सी कितनी बड़ी ठगी की है कितना बड़ा उन्होंने लोगों का सरमाया लूटा है उससे जाना जाता है कॉंगर्स ने सविदा आंते लोकतंतर बचौन दी गाल कीती सब तो एहम कॉंगर्स दा जड़ा परचार रहा ओ साबका परदान मंतरी डॉक्टर मनमोन सिंग दी चिठी सी जिसनों कॉंगर्स पार्टी ने चंडिगा दिविच प्रेस कांफरेंस करके रिलीज किता अते पंजाबियां नो सुने हाँ पे जया डॉक्टर मनमोन सिंग ने इस चिठी दे विच खास तौरते कहा कि जे समयदा आते लोकतंतर बचाणा है ता एत की जड़ा है गया बीजेपी नों नकार ना पवेगा कॉंगर्स ही पंजाब नों अगगे बदा सक दी है ते ये समयदा आते लोकतंतर बचाणा अखीरला मौ मंत्री ने पीम दी साखनू एनना तक का नहीं पहुंचाया जिन्ना के परदान मंत्री नरेंदर मोदी ने पहुंचाया है उदर राहूल गांदी अनन्दपूर साहिब हलके दे बंगा शेर दे वेच शीद पगत सिंग दे जदीपन खट-कट कला पाउंची हुए सान एथी हामले की ते राहूल गांदी ने भी एही कहा कि जे समयदा आंते लोगतंतर बचाउन है ता एद की बीजेपी नू हरोणा पाऊगा ते एक वड़ा वादा किसाना देनाल कीता कि जे साधी सरकार आउंदी है ता सी सबतों पहला किसाना नू हर फसल दी ग्रंटी दा मस्पी क पहली बात इंदोस्तान की इंडिपेंडेंट्स के बाद पहली बात समिधान पर आक्रवन हो रा है गरेंद्र मोधी जी अमिट शा जी और बीजेपी के नेताओं में साफ कह दिया है कि अगर वो जुनाव जीतेंगे तो वो अम्बेटकर जी के समयदान को गांदी जी के समय समिधान को रद कर देंगे ठाड़ के भी सबसे पहले ये जो समिधान है ये सिर्फ एक किताब नहीं है और लोग कहते हैं कि ये समिधान अजादी के टाइप में है मगर वो सहीन है क्योंकि इस समिधान में जो सोच है वो अजादी से बहुत पुरानी सोच है वो गुरु नानक जी की सोच है उसमें हिंदुस्तान के अलग-अलग मापुश्ण के सोच है शहीद बगत सिंग जी की बात करते हैं और उनके बारे में कहा जाता है कि वो हिंदुस्तान के लिए शहीद हुए यह बिल्कुल सच है बगत यह नहीं कहा जाता कि वो एक बहुत गहरे पोलिटिकल धिंकर थे और अगर आप उनकी सोच को देखें तो उनकी भी सोच सविधान म है तो इसीरे मैं यहां आया हूँ आपक से कहने कि जो भी आज तक हिंदुस्तान के लोगों को मिला है दलितों को मिला है आधिवासियों को पिछले ग varieties रोक पिसाना को जो भी मिला है जमीन का हग हो, रेजर्वेशन हो, पब्लिक सेक्टर हो, जो भी मिला है इस किताब के माधिन से बहुत है। और आज, और आज, BJP के लोग खुल कर इस पर आत्रमन कर रहे हैं। चार जून के बाद, हिंदुस्तान के सब लोग जो मंदेगा मैकान कर रहे हैं, उनको चार सो रुप हैं। हमने एक है लिए आया, हम इसके कर रहे हैं। बूसरी बात, आश्या और आमनमानी में जो महिलाएक आप करते हैं, उनकी जो आमदनी हैं। हमें लगता हैं कि वह बहुत कम हैं। चार जून के बाद, उसको भी हम दुबना करते हैं। और आग्री बात, जहां तक आपने भ्रंस की बात कही हैं। ये बात, सबसे पहले मैंने यहां पर्जाब में आकर उखाई थी। और लोगों ने मेरा मसा कुडाल था। जो आने वाली हैं, तबंग इसको फिल्टुर तेजी से मिठा दिने। आमाद्मी पार्टी दी नर्सरी दे विच्च सीम पगवंत मानते अर्विंद केजरी वालने वी अखीरला दा खेड़या दोवाने राल के सब्तो वकारी संगरूर सीर्ट ते रोडशो कड़े ते दावा कीता सीमानने के मोदी सरकार जा रही हैं, इंडिया गाट चोड़ द आमाद्मी पार्टी दे सुप्रीमो अर्विंद केजरी वालने लोका नो अपेल कीती कि 13-0 तो आनु कर नहीं पवेगा, ताही मान सरकार के इंदर तो अपने हक लेके आएगी संगरूर सीट तो पार्टी नू कहेंदे सब तो वड़ी जित मिलने चाहें दिया, रोडशो त पहला अर्विंद केजरी वाल अपनी पतनी सुनीता केजरी वाल दे नाल मान दे संगरूर वाले का अर्वी पहुंचे, अते सीयं मान देती इनों अशीर वाद देता अब फिर से एक बारी मान साब के हाथ मजबूत कर दो, 13 की 13 सीट अगर आ गई, तो एक तरह से ये 13 MP मान साब के 13 हाथ बनेंगे, जो केंदर सरकार से पंजाब का हक लेके आएंगे परचार दे आखरी दिन श्रोमनी अकाली दल ने पंजाब दे हकां दी गाल कीती, हर सिम्रत कौर बादल आमादमी पार्टी नू के इरदी नजर आई के चंडिगड दे विच ए दो में कठियां पार्टियां ने, कॉंग्रस दे आमादमी पार्टी, पंजाब दे विच एक बिकरम सिंग मजीठिया ने कैबनेट मंतरी बलकार सिद्दू दी, कथे ते राजोग विडियो दा मुद्दा चक के मुख मंतरी पकवंतमान नू के रया, पहली वरी के दे गलती हुंदी है, दूसरी वरी गुनाही हुंदा है, सिम्मान इना ते खलाफ औ बनदी कार्वाई क्यों नहीं कर रहे, सिम्म पकवंतमान दी अकाली दल खिलाफ जड़ी किकली सुनाई जान दी है, ओस दे जवाव इच बिकरम सिंग मजीठिया ने वी सिम्म पकवंतमान नू जुग नू कहके लोकानू तकरीर सुनाई गालचे प्या कोई मैडल मिले होए सोने दा चंगा लगदा एता विचारे लोग के जिर जिड़े गालचे चाडू पो आके भेर इतरा फोटो लोओं दी सुगबीर सिंग बादल ने सब तो वड़ा एलान कीता के असी ना एंडिये ना जाना है ते ना ही इंडिया गाट चोड़ दे नाल यानि के ना बीजेपी दे नाल ना कॉंग्रस दे नाल असी पंजाब दे आवास बढांगे सुप्रीम कोट विच अपनी तरीक लगी है सुप्रीम कोट ने पंजाब सरकातों पानी दा वेर्वा मंगे मुख मंत्री ने नेरी पार्टी पड़वारी बढाए ते उन्हानू कह देता कि तुसी लिखके देदो टेलां वेच पूरा पानी है सुप्रीम कोट वाडर ले लेना सी पानी हर्याने इन देदल फोज लाके अपानी कटना सी सुक्पाल सिंग खेरा निवी अपने परचार दर्म्यान आखरी रोडशो कड़्या बर्नाला दे विच रोडशो पॉंट्रन तों पहला ही अजाद उमीद्वार्ति सापका डिएसपी बलविंदर सिंग सेखों वी अपना रोडशो काड़ रहे सान दों में रोडशो आपस दे विच मिल गए तबलविंदर सिंग सेखों ने सुकपाल खेरा ते कॉंगर्स पार्टी दी उन्हां दे सामने ही अलोचना शुरू कार देती उन्हाने खेरा नू नशा तसकर तक कैदता जिस्तों बाद काफी महौल तनापूर्ण हो गया सी फिर पुलिस ने विच बचाड़े आके समझा अ बीजेपी दे कौमी परदान जेपी नड्डा ने मजे दे अमरित सर शेहर दे वेच अपने उमीदवारां दे हाक च बड़ी रैली कीती पंजाब खास करके सिख मुद्यानू लेके कॉंगर्स नू के रिया नड्डा ने उनिसो कहत तर दे वेच जिदो पाकिस्तानी फौज जिया नू इंद्रा गांदी ने चड़्या सीता ननकाना साहिव दे लांगे दी गाल क्यों नी रखी शर्त क्यों नी रखी एस मुद्दे ते कॉंगर्स नू के रिया ते करतार पूर साहिब दाल लांगा खुलवा और दे ले अपनी पार्टी नू सेरा दता एस दिन आले जिया ने कॉंगर्स नू सी एए दे मुद्दे ते भी के रया तो तब भी उस समय नानकाना साहिब के लिए कोरिडूर की बात नहीं की थी उनको पंजाब याद नहीं आया था उन्होंने उसकी चिंता नहीं की थी लेकिन जब मोधी जी प्रधान मंत्री बने तो करतार पू साहब जाने के लिए उनका रास्ता प्रशस किया तो किसी और नहीं किया यूपी दे मुख मंत्री योगी अदित्या नाथ चंडीगड अते अनन्दपुर साहिब दे विच रैली करन पहुंचे उनने सुबा अशर्मा ते रवनीत सिंग बिट्टू दे हाक विच रैलीयां क कितियां ते कॉंगर्स नों देशते विचे देश्चित गर्दी फेलाउन दाजिन में वार दस्या पंजाब सरकार ते इल्जाम लो दें किहां कि मान सरकार जेल तो चल रही है कट्ड़े मांदार कैन वाले ही सब तो वद बेइमान ने पंजाब चे हर तरह दा माफिया अधित्यानाथ ने राम मंदर दे मुद्धे ते बोल देयां शिरी गुरु गोविंच सिंग वारे एक विवादित ब्यार वी देदता गुरु नानक देवजी से दे करके गुरु गोविंच सिंगी महराज और निहंगों ने इस अयोत्या में राम चनभूमिके ले अक्रंपंति ने आकरके नड़ाई नड़े थे आज उस अयोत्या में प्रभू राम लला विराजमान हो गये वह पर राम मंतिर का निर्माण हो गया है अयोत्या में राम मंतिर निर्माण होने के प्रांद मैं और भाईयों गुरु गोविंच सिंगी महराज ने तो राम आवतार पर ही पुरा एक सर्ग निखा था भगाराम के पती कितनी आस्ता थी यह सब्तों में डिक्त नहीं क्या ला सकता जगदीब सिंग कालो ने दिती है उना दसया के रोज एविन्यू कोट दे वेच उन सुचरासी कतले आँडे मामले दी चल रही सुनवाई दरान कॉंगरसी लीडर सज्जन कुमार खिलाफ लगी ता रा तेंसो दो तेंसो पच्ची खतम कार दिती हैं गईया सन ते उना ने इस मामले विच दिली दे उपराजपालनू सारी जानकारी देती के इस सिख नसल कुशी दा मामला है जिस विच रंगा नाथन कमिशनिय सिफार्शा तो बाद थाना विकास पुली ते वेच उनिसो बानवे वेच एफ आयार नंबर दोसो स्ताई अबलीक बानवे ते एफ आयार सिंग नाम दे दो सिखा नू खतम किता सी दिली गुर्द्वारा परबंद कमेटी वल्लों दिती गी अरजीदा नोटिस लेंदे आ उपराजपालने विशेश जाज टीम नू सजन कुमार खिलाफ हाई कोट विच अपील दायर करन ले के हासी ते हुन सजन कुमार खिलाफ मा विच होन पटीशन पहुंची है डेरा सिरसा दे सामका मनेजर रंजीत सिंग दे कतलकान दे विच डेरा मुखी गुरमीत रामरहीम समेत सारे पांच मोलसमान उपंजाब रियाना हाई कोट वल्लों बरीकरंते मर्हूम पत्रकार रामचंदर छेतरपती दे पुत्तर अंशल चतरपती ने इस फैसले ना असेमती प्रग्टाओं देया इसनू निराशा जनक दस्या है अंशल ने कहा कि रंजीत सिंग दा परवार सुप्रीम कोट विच जावेगा इस मामले विच सीबीय नो वी अपने तौरते इस फैसले नू चैलेंज केंदे करना चाहिदा है क्यों उसनू रद करना मंद पागा है श्रियकाल तक साहिव दे जत्यदार गयनी रगबी ईर सेंग ने उत्तर परदेश दे पीली पी इतविच एक गरंथी सिंग दी नाबाले गती दे अगवाकार जबर जनादा सक्त नोटिस लेंद्या के हैं के मोल्जवानी गिर्फतारी दे व मजबूर होना पवेगा जत्यदार साहिब ने किया के पीड़त बची निया दालत विच अपने बयान दोरान दोशियां दे शिनाखत कीती है पर उत्थों दी संगत तो पता लगया के सानेक पुड़िस अधिकारी दोर सूखवान दोशियां दा पाखपूर रहेने शर्याम किया रहे हैं कि किसे वी सूर्थ विच उना दे खिलाफ कारवाई नहीं होवेगी जत्यदार साहिब ने सक्त लेजे विच कहा कि गरंती सिंग आते उना दे परवार नाल पूरी सिख कॉम खड़ी है यूपी पुड़िस ते सरकार नों किसी पुल एक विच नहीं रहना चाह नहीं दा जे सरकार कोई कारवाई सही समेते नहीं कर दी ता सिख कॉम अपने पदर ते फैसला लवेगा वोटा तो दो दिन पहला लूदे आना दे खनना दे पिंड़टे लवादे गुरू कार दे विच बेदबी दी एक होर कटना वापरी है जिस्तो बाद पूरे इलाके विच रोधी लहर फैल गई है पूलिस ने बेदबी करन वाली औरत दे खिलाफ तार्मिक पावनावापड का ओंडा मामलापा में दर्ज कर लिया है पर पूलिस ते मुताबिक ए औरत मन्द बुद्धी है सीसी टीवी वी समने आई है सीसी टीवी चे दिखाई दिन दे के प वित्तर सुरूप नों एक पास से कठा कार देंदी है जदो होर संक्ता के मत्था टेक दिया ने ता शिरीगूर ग्रान सावज दे पावन सुरूप देनाल शेट छाट दा खुलासा होंदा है उस तो बाद जाके डिड़ा सूचना गुरू का अर्धी परबंद कमेटी नों हो इसन एते सिक कॉम दा ओही फेर स्वाल है हर वार ओही स्वाल हुंदा है जदो भी ब्याद भी दिकटना वापर दीया ते जदो जदो पोलिस कैंदी है के दोशी मंद बुद्धी है तो कैंदीने के मंद बुद्धी लोग ने डिड़े उनना नों गुरू कर ही क्यों देने ओ अपने कारदे वेचे किसे दा कुछ दा विगाड़ देनी है गे गुरू करान देवी चाके कि में विगाड़ देने मंग कीती जान दी है हमेशा के एस दे पिछे जड़ी वड़ी साजिश है ओथो तक पहुंचया जावे ओधा पड़दा फाश कीता जावे उन तो स्टेंडर अपरेटिंग प्रसीजर दा खरड़ा दालत विच पेश किता गया जिदे विच दस्या गया कि पंजाब चेस वक्त नौसो तो बाद लोकानों पोड़िस रख्या देती गही है जिनना विचो ज्यादा तर पोलिटिकल लीदर हन स्लाबरेटीज दूसरे थांते ह दे नाल जुड़े लोक स्रख्या लाएं दे मामले विच्ती जे थांते हान तेन लाखर पर ये तो बाद दी मीनवार आमदन वाले व्यक्ति तो उस रख्या दे बादले लागब एक लाख पची हजार तो लाखर पर ये प्रती स्पाही वसूले जानगे जे किसे दी आमदन नाल जुड़े लोका नू सुरख्या ही ने दिती जावेगी जे स्लाबरेटी सुरख्या चौंदे ने ता उनना नू खर्चावी देना पऊगा पेश किती गी सोपी दे विच दस्या गया कि जिना नू सुरख्या दिती गई है उना दी हार तिनमी न्यादे वेच एक वरी स ज्मिख्या जरूर किती जावेगी कि होन भी इसनू सुरख्या दी अगे लोड है जा फिर नहीं जे लोड नहीं था सुरख्या कर्मी हटा आले जानगे चोड नतीजे तो पहला शेर बजार विच जबर दस्त गिरावट दर्च किती गी सेंसेक्स साथ सो पॉइंट ही 990 ते पहुंच गया चांदी 1480 पे ये सस्ती हो के 9680 ते पहुंच गई Canadian Subay Prince Edward Island विच उचेरी सिख्या हासल कर रहे पार्ती विद्यार्थिया ने होन एथे मुकमल को खड़ताल वेड़ देती है इना विद्यार्थिया दे सर्ते कैनेडा तो डेपोर्ट करके पार्त वापस पे जजान दी तलवार हाले भी लटक रही है सरकारवलों मौझूदा वरे 2004 वास्ते पर्मानेंट रेजिडेंसी ली वर्कना दी गेंटी किसो तो कटा के 1600 कार देती गई है ते कामें दी गेंटी दी विचस्तरा 25 फीस्ती दी कमी आजावेगी परदर्शनकारी विद्यार्थिया ने इल्जाम लाया कि सरकार उना लोकां दी जिन्दगियां बरबाद कर रही है ज़िडे पहला तो ही कैनेडा दी पीर हासल करन दी परकिर्यादे विचसन उना गया कि जे सरकार दे करना ते जून आसर की ता पुखरताल रुजाना किती जाओगी कनेडियन सूबे दे इमिग्रेशन ने जम बदल जान कारन पंजाव देयार्थिया नूं कैनेडा तो पार्त परतना वी पया है कॉल जान दे जाली दस्तवेजां ते स्टेडी वीजे लवाके 700 विदियार्थियानू कैनेडा पे जन्वाले तो उखिबास ट्रेवल एजन्ट बरजेश मिश्रा नूँ वैनकोवर दी अदाल्त विच इमिग्रेशन प्राद्दां देले दोशी करार देंद्यां तेन साल क पंजाबी सन्ते इस तो बाद इनो पिशले साल ते उस तो बाद इस बर जचेश मिश्रा नूँ उदो फड़य गैसी जलो कैनेडा दे वीच पंजाबी विदियार्थियां कला कारा नू टार्गेट कीता है हाला के होनर अजीत बावा ने इस पोस्ट ते नफरत फिलाउन वाले नू करारा जवाब भी दता है एक होर पोस्ट पॉस्ट पॉन है कि है गर्मी बहुत है पहला ही होर अग न लाओ पिछले साल गाना बना आया सी ओधिया लाइना ने किसे नू टार्गेट नी कीता गया सब अपनी अपनी मेनत का रहेने चिल करो पंजाब दियां वडियां खाबरां दे इस खास बुलेटन दे वेच्च थवाडे सब तो इजाजत चौने हां शाम नू फिर मिलांगे तानवाद